हे गाई इस देक्तिर और वाचिंग देक्तिर व्लोग दिन के इस आज की वीडियो में हम लोग करेंगे एवर्यूथ नैचुरल्स के प्योर एंड लाइट टैन रेमूवल पैक का जो की है फॉर फेस एंड बॉडी मतलब पूरे बॉडी में जहां भी टैन हो रहा हो इस वले पैक को हमको लगाना है बटके इस वीडियो चाट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ यदि आप इस चैनल में पहली बार आए हैं इस मुखड़े को पहली बार देखने हैं तो मैं आपको बता दूँ कि इस चैनल पर आपको मिलेंगे ग्रूमिंग वीडियो प्रॉडक्ट रिव्यूज फेटनेस वीडियो थोड़े बहुत व्लॉग्स तो यदि आपको इन्वे से कोई भी चीज़े पसंद हैं तो एक बार वीडियो सेक्शन वे जाएगा सब चीज़ों को अच्छे से देखिएगा और यदि पसंद आ जाता हूँ तब ही सब्सक्राइब करिएगा और उसके बाद घंटा दबाने के बाद दोस्तों से शेर कर दीज़ेगा गईस पैकेजिंग की बात करें तो एवर यूथ नैच्रल्स के जितने भी प्रोडेक्ट्स आते हैं ट्यूब फॉर्म में उन सब की लगबग पैकेजिंग एक ही जैसी होती है और यदि हम इसकी प्राइजिंग की बात करें तो 100 रुपे का ये टैन रिमूबल पैक आता है कॉंटिटी इसकी 50 ग्राम दे रखी है अब जरा हम इसके फ्रेंट साइड में जरा हम डालेंगे रोशनी तो आपको देखने को मिलेगा कि एवर्यूत नाजरल स्प्योर एं लाइट लिखा हुआ है टैन रिमूबल पैक फॉर फेस एंड बॉड़ी उसके साथ नीचे नोंने कोने भी लिखा है इसके बारे में हम बात करेंगे थोड़ी देर में और जो यह वेरियंट है गाईज वो है चॉकलेट एंड चैरी फिर लिखते हैं डी टॉक्सिफाइज स्किन एंड हेल्प्स रिमूफ तैन जब इसके पीसे साइड में तो थोड़ा मैं आपको बता देता हूं इसमें क्या क इसमें क्या है तो उसको थोड़ीज और इन उने खाए कि अपके आप इसको हफते में दो-से-तीन बार यूज कर सकते हैं बड्ट मैं आपसे काऊंगा कि यह जो प्राड़क्स होते हैं इनको आप हफदे में एक इस दो बार यूज करिए जादा यूज करने की जरूरत नही इसमें थोड़े बहुत chemicals तो मिल लही होते हैं ingredients की बात करें तो ingredients की list आपके screen पे अच्छे से आ जाएगी आप इसको चाहो तो pause करके अच्छे से पढ़ सकते हो अब guys इससे पहले कि मैं आपको अपना experience बताऊँ और अपना opinion बताऊँ इससे पहले मैं चाहता हूँ कि जो मेरा पहले दिन का impression था जो मेरा पहले दिन का experience था मतलब जिस दिन मैंने इस product को खरीद के पहली बार अपने चेहरे पे लगाये था वो ज़रा आप मेरा experience सुनिया hi guys पहली बार मैं इस product को अपने चेहरे पे लगा रहा हूं और इसको खरीदने का जो मेन रीजन था वो यह था कि अभी बीचे मैंने बहुत शूट करें जो टिक टॉक के लिए और बाकी विडियो के लिए वो थूप में तो मेरी यह चेहरा और गर्दन बहुत जाता टैन हो गया था इस चक्र मैंने इसको खरीदा और जो मेरा पहला एक जो फर्स्ट इंप्रेशन हम हुई है कि जब मैं इसको एपलाई करा था चैरे पर तो स्मेल जो है ना इसकी वो थोड़ी थोड़ी भूमर हमने खाई होगी वैसी स्मेल आ रही थी और इन्होंने इस पर पीछे लिखा हुआ है कि अगर इसको आप लगाते हो तो एक बर्निं मिलेट होगे हलकी फुलकी बर्निंग सेंसेशन जो है कहीं कहीं मेरे को महसूस हो रही है और इस पूरे मैंने टैन रिमोबल बैक को जो है अपने अब देख सकते हो यहां से लेकिनेक तक लगाया है और पीछे नेक एगे में भी मैंने इसको लगाया हुआ है ताकि जित्ती पंदरा फीज मिनट अपने चैरे पे फेस बैक लगाने के पाद आपना चैरा वाश कर लिया और वाश करने में को इती डिकत निया आया अराम से मतलब थी चैन में पूरा पूरा प्रा पैक निकल गया था जो पहला इंप्रेशन लगा है मेरे को 15-20 बीज मिनट लगाने के पाद मेरे को फील हो रहा है अभी कि टैन एंस सज इतना नहीं गया है तो कि अब पता नहीं कामरा में दिख रहें कि नी चैन मेरे बिसी क्ली नेकिश कीरी में जादा था बट यह है कि जो चैरे पर डलनेस सीना वो डलनेस हट गई है और यह ऐसे करके समझ आ रहे हैं कि हाँ चेरे पर थोड़ा मॉइचराइजर आया है बड़ जो टैन के लिए जो लिया था हो सकता है एक तू वाश में जाए जो कि एक वाश में चला जाए तो क्या क्या ही कहने तो अब मैं नेक्स्ट चार दिन वाद पर ट्राइकर होगा इन्होंने बोला है वैसे हफते में दो तीन बाट ट्राइकर सकते हैं बट मैं हफते में एक से दोई बाट रहे करने बहुंग है वैसे भी आपने जो मेरी पिछली क्लिप देखी वो मेरे पहले दिन का इंप्रेशन था पहले दिन का मेरा एक्सपीरेंस था आई होप कि आपको वह सारी चीज़े देखके समझ आया होगा कि आप जब इसको पहली बार ही उसकरेंगे तो आपको कैसा था मेरा पूरा पूरा experience और क्या आपको ये product लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए तो गईस देखो इस product को लेने का सीधा साधा fund आई था कि पिछले एक डिएड़ महीने से मेरे shoot बाहर बहुत जाधा करा था फिर चाहे वो tik-tok की हो फिर चाहे आपने clients की हो तो दोपहर में निकलना बहुत जाधा हो रहा था और धूप में exposure बहुत जाधा हो रहा था उस चक्कर में tan बहुत जाधा हो गया था चाहरे पर यही reason है कि मैंने Garnier का जो anti-pollution moisturizer लिया था जिससे मैंने दूसरे बार से जो है मेरे को फरक हलका हलका दिखना शुरू हुआ था गईस में एक चीज आपको और बदा दू कि अगर आपका बहुत पुराना है तो वह इस से जाने में थोड़ा टाइम लेगेगा जो हाल फिलाल में जो ने ने टाइन होता है जैसे आज आज आप धूप में गया है पुरी skin जो भी exposed होई है संसे वह आपकी टाइन होगी है तो वह इसली आपकी इस से निकल जाएगी बट जैसे मेरे जो गरदन पीछे ला बहुत जाएगा जाता है तो उसको जो है रिमूफ करने में बहुत जाएगा अच्छा था किसी परकार का कोई भी side effect देखने को नहीं मिला है जब आप इसको चेहरे पर लगा रहे होते हो तो थोड़ा सा जो है बर्निंग उससे दिन प्रॉड़क को छोड़ दो अब यह मत सोचा करो कि यार सौध दो सौध दो सौध जितने का प्रॉड़क लिया पैसा भी जो जाएगा यार ठीक है आप उसको वसूल करने चेकर में लगाओगे बट उसका जो स्किन के धजिया उड़ती है तो उसमें जादा पैस लगता है तो यह प्रॉड़क का मेरा एक्सपीरेंस एक नमबर था किसी परकार का कोई साइड एफक देखने होगे नहीं मिला जिस परपस के लिए मैंने लिया था वो परपस सौल हो गया और गाईज कोई परकार का साइड एफक जैसे मैंने पहले बताया और हाँ अगर करते हो टान रिमूफ करने के लिए और स्विच करना चाहते हो सो दिस इस गॉना भी और नेक्स प्राड़क बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में एज ऑल्वेस दे दूँगा और यो गैस कि आपको वीडियो पसंद आई होगे अगर वीडियो पसंद आती है तो अपने लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा फिलाल मैं जा रहा हूं इसकी एडिटिंग करने मिलता हूं मैं आप से ऐसी एक्साइटिंग नेक्स वीडियो में ठील दिन नमस्ते अल्लाहाफिस